हेलो स्टूडेंट, मैं Dr. Bharat kumar और आप लोग पढ़ रहे हैं प्रैक्टिकल ज्योग्राफी। प्रैक्टिकल ज्योग्राफी में हमारा टॉपिक चल रहा है मैप प्रोजेक्शन, और मैप प्रोजेक्शन में हम लोग पढ़ रहे हैं सिलिंड्रिकल प्रोजेक्शन यानी कि बेलनाकार प्रक्षेप। बेलनाकार प्रक्षेप में जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ेंगे मर्केटर अथवा बेलनाकार यथाकृतिक प्रक्षेप। यथाकृतिक जो प्रक्षेप होते हैं वो एक प्रकार से सही दिशा, सही दूरी या जो नाविक जो नौसंचालक होते हैं, अधिकांशतः जब उनके जो चार्ट बनाए जाते हैं या जिसे हम लोग कह सकते हैं कि जो नक्शे बनाए जाते हैं, उसमें इस प्रोजेक्शन का प्रयोग होता है। और मर्केटर प्रक्षेप या यथा-, या यथाकृतिक जो प्रक्षेप होते हैं अधिकांशतः जो नेविगेशन के लिए जो चार्ट तैयार किए जाते हैं उसमें इस प्रोजेक्शन पर बनाए जाते हैं। अब ये जो प्रक्षेप है इसको मर्केटर प्रक्षेप इसलिए कहा जाता है कि पंद्रह से उनसठ में, पंद्रह से उनसठ में गिरार्डस मर्केटर जो एक डच नाविक था उसके द्वारा इस सबसे पहले इस बेलनाकार प्रक्षेप को या मर्केटर प्रक्षेप को बनाया गया था। और ये यथाकृतिक इसलिए होता है कि यहाँ पर जो डिग्री के जो मान होते हैं, उन अक्षांश रेखाओं के जो मान होते हैं उनके मान हमें सारणीय टेबल में से लेकर के बनाने होते हैं। पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है एक अनुपात तीस करोड़ मापनी पर संसार का मानचित्र बनाने के लिए बेलनाकार या यथाकृतिक अथवा मर्केटर प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसमें अंतराल 20 डिग्री रखिए। तो ये जो क्वेश्चन है इसके अकॉर्डिंग हमें इसको क्या है कि सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि इसको पहले हमें यहाँ पे तीन स्टेप में इसको सॉल्व करना होता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग, अ, गोले का अर्धव्यास या रेडिएशन निकालते हैं। तो सबसे पहले गोले का अर्धव्यास, तो गोले का जो अर्धव्यास निकालते हैं उसका सूत्र होता है गोले का अर्धव्यास बराबर पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बट्टे दी गई भिन्न का हर। तो यहाँ इसको सॉल्व करेंगे, रेडिएशन बराबर, तो पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर आपको सेंटीमीटर में लेना है तो तिरसठ करोड़ पचास लाख लेते हैं, अगर आपको इंचों में लेना है तो इसको हम लोग पच्चीस करोड़ इंच लेते हैं। तो जैसे हम इसको सेंटीमीटर में सॉल्व कर रहे हैं तो पृथ्वी का जो वास्तविक अर्धव्यास है वो हम लोग लेंगे तिरसठ करोड़ पचास लाख और दी गई भिन्न का हर आप यहाँ से देखिए कितना है, तीस करोड़। तो यहाँ हमें लिखना पड़ेगा तीस करोड़। और जब आप इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर जो आपका आंसर आएगा वो आएगा टू पॉइंट वन सेंटीमीटर। यानी जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने पर आपका टू पॉइंट वन सेंटीमीटर आएगा। इसी में दूसरा स्टेप हमें निकालना पड़ेगा भूमध्य रेखा की लंबाई। तो यहाँ पे भूमध्य रेखा की लंबाई बराबर two pi R. Two pi R यहाँ पे हमें रखना है, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू लगा लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे टू पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात और आर अभी आप निकल के आया वो था टू पॉइंट वन। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने पर जो आपका आंसर प्राप्त होगा वो आपको होगा तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर, तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर इसका आएगा। तो यहाँ पे हमने दो स्टेप इसके सॉल्व कर लिए। पहला था गोले का अर्धव्यास, ये सूत्र लगाए हमने, पृथ्वी का वास्तविक व्यास बट्टे दी गई भिन्न का हर, यहाँ वैल्यू रखी और ये आया टू पॉइंट वन। इसी में हमने भूमध्य रेखा की जो लंबाई ली है वो टू पाई are के आधार पे जब हमने यहाँ मान रखे तो भूमध्य की लंबा, जो लंबाई है वो आई तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर। इसी में जो तीसरा स्टेप होता है वो होता है कि जो दो संलग्न देशांतर रेखाएं जो होती हैं उनके बीच में दूरी क्या होगी। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं दो देशांतरों के मध्य दूरी। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि दो देशांतरों में जो दूरी होती है उसका सूत्र होता है two pi R, two pi R into अंतराल बट्टे तीन सौ साठ। तो आप मान रखेंगे इसके, तो यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो टू पाई are की वैल्यू यहाँ देखिए आप तेरह पॉइंट दो, तो तेरह पॉइंट दो इंटू अंतराल, अंतराल को जब हम लोग निकालेंगे तो क्वेश्चन में वो कह रहा है कि अंतराल आपको कितना रखना है, बीस रखना है। तो ये यहाँ से हम क्वेश्चन से देखते हैं, तो यहाँ लिखेंगे बीस और बट्टे यहाँ देखेंगे आप लोग तीन सौ साठ। ये टोटल जो पृथ्वी जो होती है उसके तीन सौ साठ देशांतर होते हैं, तो तीन सौ साठ हम लोग नीचे रखते हैं। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर।
ज़ीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर। तो यहाँ हमने इसके तीन स्टेप सॉल्व कर लिए। पहला गोले का अर्धव्यास निकाला, वो आया 2.1 सेंटीमीटर। दूसरा हमने भूमध्य रेखा की जो लंबाई इसमें निकाली वो आई तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर। और दो देशांतर के मध्य जो दूरी होगी वो होगी जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर। अब इसको सॉल्व करने के बाद में अब इसको हम आगे और सॉल्व करेंगे। हमने जब अब अभी इसको तीन स्टेप में सॉल्व किया था तो आर आया था 2.1 सेंटीमीटर, भूमध्य रेखा की जो लंबाई आई थी वो आई थी तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर और दो देशांतरों के मध्य जो दूरी होगी बनाते समय वो होगी जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर। इस मर्केटर प्रक्षेप में या यथाकृति प्रक्षेप में जब हम इसको बनाते हैं तो यहाँ पर हमें डिग्रियों के मान की आवश्यकता होती है। ये आपकी किताब में दी गई हैं, अगर आप प्रैक्टिकल अगर आपके कोई बुक होगी तो उसमें मिल जाएंगी आपको, या फिर आप कैलकुलेटर से भी डायरेक्ट आप डिग्री के मान निकाल सकते हैं। जो मैंने यहाँ लिख दिए हैं, 20 डिग्री का मान ये zero point three five six, चालीस डिग्री का मान zero point seven six three और सिक्सटी डिग्री का मान one point three one seven और एटी डिग्री का मान है two point four three six. ये मान मैंने यहाँ ऑलरेडी लिख दिए हैं। अब जब हम इसको अक्षांश रेखाएं कैसे बनेंगी, तो अक्षांश रेखा बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि वो क्वेश्चन में कह रहा है, आप देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रक्षेप में अंतर कितना रखना है 20 डिग्री। तो इसका मतलब ये है कि अक्षांश रेखाएं हमारी एक तो 20 डिग्री की बनेगी, एक 40 की बनेगी, एक 60 की और एक 80 की। तो हमें चार यहाँ पर अक्षांश रेखाएं बनाने के लिए यहाँ से मान लेकर के इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो जब हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ हमें लिखना पड़ेगा सबसे पहले, जैसे तो आपको यहाँ चार अलग अलग यहाँ स्टेप लेने पड़ेंगे। जैसे पहले हम लिखेंगे 20 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा से दूरी। अब जब दूरी है जब हम लेते हैं तो इसका भी सूत्र होता है कि डिग्री का मान जैसे दिया गया, जैसे 20 डिग्री का निकाल रहे हैं तो 20 डिग्री और इनटू हम इसमें क्या करते हैं कि जो रेडिएशन आता है उसको हम यहाँ रख लेते हैं। अब आप जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो 20 डिग्री का मान यहाँ से देखिए आप टेबल में कितना आया, तो ये टेबल में आया हमारा 20 डिग्री का मान zero point three five six into R. R की वैल्यू जो हमने निकाली थी पहले तो वो आई थी 2.1, तो यहाँ पे 2.1। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे इसमें से तो जो इसका जो आंसर निकल के आएगा वो आएगा जीरो पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर। तो यहाँ आप सॉल्व करने पर आपका आएगा जीरो पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर।
तो 20 डिग्री जो अक्षांश की रेखा जो भूमध्य रेखा से बनाई जाएगी उसकी दूरी होगी जीरो पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर। ऐसे ही इसमें अब 20 का 40 की रेखा बनेगी, तो सेकंड में आप लिख लीजिए 40 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा से दूरी। तो इसमें सेम वही फॉर्मूला कि 40 डिग्री का मान इंटू are. अब 40 का मान यहाँ से देख लो कितना है, तो दिए मान आया यहाँ पे zero point seven six three, R की वैल्यू कितनी है 2.1। तो इसका जब आप इसको इसमें से अब इंटू करेंगे तो आपका आंसर आएगा one point six centimetre, one point six centimetre. यानी कि जो आपकी चालीस डिग्री अक्षांश जो रेखा बनेगी भूमध्य रेखा से, उसकी दूरी जो होगी वो 1.6 सेंटीमीटर यहाँ पे हमें रखनी होगी। ऐसी इसका थर्ड आगे इसको सॉल्व कीजिए कि 60 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा से दूरी, इसके लिए वही सेम 60 डिग्री इंटू are. तो 60 का मान यहाँ से देख लें कितना है, तो मान दिया है 60 का यहाँ पे 1.317 इंटू are की वैल्यू कितनी है 2.1। तो जब आप 1.317 का 2.1 में जब आप इसका इंटू करेंगे तो ये आएगा 2.76 सेंटीमीटर। ऐसे ही आपको जो अगला है फोर्थ, उसको भी यहाँ पे सॉल्व करना पड़ेगा। तो 80 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा से दूरी। अब दूरी के लिए वही 80 डिग्री इंटू are. अब यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो जो 80 डिग्री है उसका मान कितना है यहाँ देख लीजिए आप, तो वो है 2.436 इंटू are की वैल्यू यहाँ पे 2.1, और इस प्रकार से इन दोनों को जब आप सॉल्व करेंगे तो वो आएगा 5.1 सेंटीमीटर, 5.1 सेंटीमीटर।
तो अब आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे 20 डिग्री जो अक्षांश रेखा जो भूमध्य रेखा से दूरी रखनी है आपको, वो रखनी है जीरो पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर, और 40 डिग्री जो अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा दूरी रखनी है वो रखनी है आपको 1.6 सेंटीमीटर, और ऐसे ही 60 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा दूरी रखनी है वो है 2.76 सेंटीमीटर, और ऐसे ही 80 डिग्री अक्षांश रेखा जो दूरी हुई भूमध्य रेखा से वो होगी 5.1 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमने इसको जब सॉल्व कर लिया तो ये जो अभी दूरी निकल के आई है, तो यहाँ मैं थोड़ा लिख लेता हूँ, जिससे हमें जब हम इसको डायग्राम को बनाएंगे तो हमें इसको बनाते समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं कि 20 डिग्री का मान है जीरो पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर, 40 का मान है 1.6 सेंटीमीटर, सारे मान सेंटीमीटर में हैं, और 60 डिग्री का मान दिया गया है, सॉल्व करने पर आया था two point seven six, two point seven six, और 80 डिग्री का मान जो आया था निकालने पे 5.1 सेंटीमीटर। और बाकी को जो है हम इसको क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक भूमध्य रेखा खींचनी है। तो भूमध्य रेखा की लंबाई आई थी आपकी 13.2 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले आप क्या करें कि एक बीच में 13.2 सेंटीमीटर की रेखा खींचें। तो जैसे मान के चलें कि ये 13.2 सेंटीमीटर की रेखा हमने खींच ली, इसे हम ए बी नाम दे देते हैं। ये हमने एक ए और बी 13.2 सेंटीमीटर रेखा खींची जो कि पहले सॉल्व करने पर आई थी 13.2 सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है कि एक सीधी रेखा खड़ी करनी है जो अभी फ़िलहाल बिना नाप की है। एक हमने सीधी रेखा बिना माप की खड़ी कर ली, सी और डी, और ऐसे हमने क्या है ई और एफ, इधर हमने रेखा एक बिना माप की खड़ी कर ली, तो जो कि ये ई और एफ है। सबसे पहले हमने क्या किया कि एक भूमध्य रेखा बना ली, एक रेखा ए बी खींची जो 13.2 की है, जो भूमध्य रेखा को प्रदर्शित करती है, जो हमारे पहले सॉल्व करने पर 13.2 सेंटीमीटर आया। फिर हमने क्या किया कि एक सीधी रेखा बिना माप की खींच ली और एक हमने बी पर ही एक ई और एफ एक बिना माप की रेखा खींची। अब आप देखेंगे कि क्वेश्चन में कह रहा है कि अंतराल आपको 20 डिग्री का रखना है। तो 20 डिग्री अंतराल के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि 20 डिग्री यहाँ पे अक्षांश को बनाएंगे, फिर 40, 60 और 80। उसके लिए आप क्या करें कि एक स्केल लें और प्रकार और पेंसिल। तो 20 डिग्री के लिए आप देखिए कितना कह रहा है, वो कह रहा है 20 डिग्री के लिए भूमध्य रेखा से दूरी होगी इसकी 0.75 सेंटीमीटर। तो आपको क्या करना है कि एक स्केल लेना है। तो ऊपर जानते होंगे ये सेंटीमीटर हैं छोटे वाले और नीचे इंच होते हैं। तो 0.75 के लिए आप क्या करेंगे कि इसमें एक सेंटीमीटर में छोटे छोटे 10 कॉलम होते हैं। तो उन 10 कॉलमों में से आपको एक दूरी भरनी है अपनी प्रकार में। यह दूरी आपकी जो 0.75 होगी वो 7 और 8 एम एम। आप इसके स्केल को देखेंगे तो इसमें मिलीमीटर के बीच में भी एक छोटा सा पॉइंट यानी कि साढ़े सात, साढ़े आठ जो भी आपको दूरी लेनी है आप ले सकते हैं। तो आपको 0 से लेकर के और यहाँ पे 7 और 8 मिलीमीटर के बीच में आपको अपनी ये प्रकाल खोल करके ये दूरी भरनी है। दूरी भरने के बाद में फिर आपको क्या करना है कि भूमध्य रेखा पर अपनी प्रकार रखनी है और पेंसिल को आप ऊपर ले जाएंगे। जैसे मान के चलें कि ये यहाँ से यहाँ तक के बीच में ये मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया, यहाँ पे 20 डिग्री अक्षांश के लिए यहाँ निशान लग गया 0.75 का। सेम निशान आप इधर बनाइए, एक निशान आपने यहाँ पे लगा दिया। ऐसे आपको क्या करना है कि नीचे की ओर भी आपको सेम वही 0.75 सेंटीमीटर एक निशान नीचे इधर और इधर लगाने होंगे। अब आप इस रेखा को आपस में मिला दीजिए। तो ये हमारी जो रेखा है वो 20 डिग्री ये उत्तर की निकल के आई अक्षांश और 20 डिग्री ये दक्षिण की निकल के आ गई। अगला इसी में कह रहा है कि 40 डिग्री अक्षांश, तो वो कह रहा है 1.6 या 1.6। इसके लिए आपको क्या करना है कि अपना स्केल लेना है और 1.6 की दूरी इसमें से लेनी है, पूरा 1 सेंटीमीटर ले लें और छोटे छोटे 6 एम एम और ले लें और यहाँ से दूरी लें और अपनी प्रकार को तो आपको भूमध्य रेखा पे रखना है और ऊपर की ओर एक यहाँ पे निशान लगा दें। तो जैसे आप निशान लगाया तो जैसे 1.6 यहाँ पे आया और एक 1.6 इधर नीचे की ओर आ गया, वैसे ही वही सेम दूरी आप इधर लगा लें, एक 1.6 इधर और एक एक इधर। अब इनको आपस में क्या करें, आप इनको मिला दें। यहाँ पर हम लिखेंगे 40 डिग्री, ये भी 40 डिग्री है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अब अगला कह रहा है 60 डिग्री अक्षांश के लिए दूरी कह रहा है 2.76। वही सेम आपको फिर वापस से स्केल लीजिए और 2.76 के लिए तो आप 2 सेंटीमीटर पूरा पूरा और आप इसमें 2.8 सेंटीमीटर की रेखा की दूरी भर लें और दूरी लेने के बाद में फिर वही वापस से आपको क्या करना है कि भूमध्य रेखा पे अपनी प्रकार रखनी है और ये जो पेंसिल है वो आप आगे तक ले जाइए और जहाँ तक भी जाएगा, जैसे मान लो ये यहाँ तक आ गया, ये दूरी यहाँ पे आ गई भूमध्य रेखा से। ऐसे आप इधर रखेंगे तो इधर भी ये दूरी यहाँ आ गई। ऐसे आप नीचे निशान लगा लो और फिर एक नई रेखा बना दें। अब ये आ गई आपकी साठ डिग्री नॉर्थ और सात डिग्री साउथ। ऐसे ही अस्सी के लिए आपको क्या करना है कि पाँच पॉइंट दो की दूरी भरनी है, पाँच सॉरी पाँच पॉइंट एक की दूरी आपको लेनी है और पाँच पॉइंट एक की दूरी आप अपने स्केल की सहायता से पाँच सेंटीमीटर पूरे और एक एम एम और दूरी लेते हुए वही वापस फिर ये आपको प्रकाल वही भूमध्य रेखा पर रखनी है और प्रकाल आपको खोलनी है और जहाँ भी निशान आएगा, जैसे यहाँ निशान आ गया इसका, तो एक ऊपर इस साइड में और एक इस साइड में, यहाँ निशान लगा लें आप। ऐसे ही नीचे की ओर आप भूमध्य रेखा से पाँच पॉइंट एक की दूरी लेते हुए दोनों तरफ निशान लगाएं। अब इनको आपस में मिला दें। ये आपके 80 डिग्री नॉर्थ और ये 80 डिग्री साउथ को प्रदर्शित करेगी। तो अब आप देख रहे होंगे कि अभी आपकी अक्षांश रेखाएं बनकर के तैयार हो गई हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन में कह रहा है कि 20 डिग्री अंतर रखिए, तो आपने देखो भूमध्य रेखा बनाई, फिर 20, 40, 60 और 80 नॉर्थ में और साउथ में आपने बना ली। ये यथाकृतिक इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके जो मान होते हैं डिग्री के वो हमें लेने पड़ते हैं और प्रत्येक जो दूरी होती है भूमध्य रेखा से वो अलग-अलग होती है। अब आपको इसकी क्या करनी है, अब आपको इसकी देशांतर रेखा बनानी है। तो देशांतर रेखा बनाने के लिए जब हमने सॉल्व किया था इसको तो ये आया था दो देशांतरों के मध्य की दूरी कितनी है, जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर है। तो आप लोग जानते होंगे कि टोटल 360 देशांतर होते हैं और वो 20 डिग्री के अंतराल पे कह रहा है, तो 18 रेखाएं आप, आपकी लगभग बनेंगी। तो एक तरीका ये भी है कि इसके बीच की मिड वैल्यू लें। मिड वैल्यू का मतलब हो गया कि 13.2 में और 2 का भाग दे दें और भाग देने पर जो संख्या आएगी यहाँ से नाप करके वो मिड वैल्यू आएगी और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि वहीं पर एक निशान लगाएंगे और एक खड़ी रेखा बना देंगे। जैसे हमने एक खड़ी रेखा ये बना दी। अब ये जो खड़ी रेखा है ये जीरो डिग्री देशांतर को प्रदर्शित करेगी। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको 18 रेखाएं बनानी है, तो 9 रेखाएं तो आपको इधर बनानी पड़ेंगी और 9 रेखाएं आपको इधर लेनी पड़ेंगी। तो आप क्या करें, आप वही अपनी पेंसिल में जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर की वैल्यू आप ले लें ज़ीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर जो वैल्यू लेने के लिए आप क्या करेंगे कि आप ज़ीरो पॉइंट सात एम एम, उस एक सेंटीमीटर दस एम एम होते हैं, तो सात और आठ के बीच में साढ़े सात के लगभग या थोड़ा सा कम वैल्यू भरें और वैल्यू भरने के बाद यहाँ से आप निशान लगा दें। तो जब आप निशान लगाएंगे तो आपके नौ निशान तो इधर आएंगे और नौ आपके इधर आएंगे। तो जैसे इसमें हम नौ निशान बना लेते हैं और नौ हम इधर लगा लेते हैं। अब नौ नौ निशान हमारे लग गए हैं। अब इनको हम क्या करेंगे, रेखाओं को खड़ा कर देते हैं। जब आप इसको सही से बनाओगे स्केल से तो एकदम राइट और सही बिल्कुल तरीक़ा से प्रॉपर वे में ये बनेगा। और इसके लिए हम क्या करेंगे, इनको खड़ा कर लेते हैं। ये जो आप खड़ी रेखा देख रहे हैं ये देशांतर रेखाएं हैं और देशांतर रेखाएं हम लोगों को जीरो, जो जीरो पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर रेखा है उसके बेस पे हम लोग इनको बनाते हैं, जो कि हमने सॉल्व करने पर ये हमारा आया था। ऐसे ही आप क्या करेंगे, इधर भी हम वहीं सेम नौ रेखाएं इधर बना देते हैं। इधर इनको बनाने पे इस प्रकार से ये इनके नौ और नौ अठारह भागों में ये बट जाएगी। तो आप ये जीरो लिखा हुआ है, अब बीस बीस डिग्री क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको बीस बीस की नंबरिंग करनी है। तो बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ और एक सौ अस्सी। अब ये वेस्ट ईस्ट होता है तो यहाँ ईस्ट लिख दें। ऐसे ही यहाँ पे बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ और एक सौ अस्सी। अब ये जो इधर एक सौ अस्सी जो होता है वो वेस्ट होता है, तो यहाँ वेस्ट लिख देते हैं। तो आप देखेंगे कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ईस्ट, ईस्ट की ये देशांतर रेखाएं, ये वेस्ट की देशांतर रेखाएं और भूमध्य रेखा को थोड़ा सा हम डार्क कर देते हैं, जिससे हमें अलग ही ये देखने को या सही ढंग से ये प्रदर्शित हो जाएगी। और तो भूमध्य रेखा से आप देखेंगे उत्तर की ओर जो उत्तरी गोलार्ध है उनकी अक्षांश रेखाएं आपको भी बीस बीस डिग्री के अंतराल पर होंगी, बीस, चालीस, साठ, अस्सी, ऐसे वो दक्षिण गोलार्ध की रेखाएं होती हैं। और यहाँ पे हम लोग इक्वेटर लिख देते हैं।
इक्वेटर लाइन। तो इक्वेटर लाइन ये हमारी ये आ गई। तो इस प्रकार से दिए गए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये हमारा बन करके तैयार हो गया। तो ये जो मर्केटर प्रक्षेप होते हैं, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि ये गेरार्डस मर्केटर नाम का एक डच जो मानचित्रकार था उसने बनाया था, और ये नाविकों के लिए विशेष करके इस पर मानचित्र बनाए जाते हैं। और अगर हम लोग बात करेंगे एक दिश नौ पथ वाली बात, तो एक दिश नौ पथ का मतलब ये होता है कि ये सही ढंग से यहाँ पर किसी भी समुद्र का जो क्षेत्र होता है उसको दिखा सकता है, या ये भी कह सकते हैं एक सरल रेखा के माध्यम से यहाँ पर एक दिश नौ पथ को हम लोग दर्शा सकते हैं। तो ये बनकर के तैयार हो गया हमारा मर्केटर अथवा बेलना का यथाकृतिक प्रक्षेप। तो आज के लिए बस इतना ही। कल हम एक नया सिलिंड्रिकल प्रोजेक्शन पढ़ेंगे। Thank you.